What's up guys, Gambhir, Rohit या Kohli, कौन है Mumbai Test मे टीम इंडिया की हार का जिम्मेदार? कमेंट में अपने अपने नाम लिख देना, अपने अपने नाम नहीं मतलब आपको क्या लगता है।
ये ये फैला रहा है।
हम देखते हैं वीडियो आज ने क्या डिटेल निकाली है। मेरे हिसाब से तो इंडिया की पूरी बैटिंग ही जिम्मेदार है, बॉलर्स को छोड़ दो, बॉलर ने बहुत अच्छा काम किया है।
तू है जिम्मेदार तू।
ओके 1 2 3 गो।
अच्छा, टीम इंडिया की हार का जिम्मेदार आखिर कौन है? Gambhir, Rohit या विराट Kohli?
बोलो बोलो, टेल टेल।
टेल टेल।
हेलो, मेरा नाम है Raunak और आप देखना शुरू कर चुके हैं Run Tantra. घर पर व्हाइट वॉश, वो भी एक ऐसी टीम से जो लंका से व्हाइट वॉश होकर आई थी, जिसका आज तक का best player Kane Williamson India आया ही नहीं था। समझ में नहीं आ रहा है कि इस हार को कैसे हजम करें। मंडे आने से पहले टीम इंडिया ने पूरे देश की दिवाली की खुशियों में आग लगा दी है।
हम्म
जो संडे का वो दिया है।
मुझे तो लग ही नहीं रहा है कि हम, अ, वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप फाइनल में क्वालिफाई कर भी पाएंगे, क्योंकि हमें फाइनल में पहुंचने के लिए ऑस्ट्रेलिया को 4-0 से हराना है बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी में।
करेंगे, करेंगे
इसका मतलब है 5 टेस्ट मैचों की सीरीज में हम 4 जीतें
करेंगे करेंगे।
बहुत मुश्किल है।
और एक ड्रॉ खेलें। और जब हम अपने घर पर व्हाइट वॉश हुए जा रहे हैं तो ऑस्ट्रेलिया को वहां जाकर क्या व्हाइट वॉश करेंगे? आपको लगता है हम ऐसा कर पाएंगे? अगर लगता है तो कमेंट करके बताओ।
सिचुएशन तो डिफिकल्ट है, करेंगे लेकिन।
मेरी उम्मीद है तो भैया जीरो हो चुकी है। कल से सोशल मीडिया पर बस यही देख रहा हूं कि इस हार का जिम्मेदार आखिर है कौन, और क्योंकि केएल राहुल नहीं खेले इसलिए लोगों का सारा गुस्सा 3 लोगों पर निकल रहा है, जिनके नाम से हमने वीडियो शुरू किया था।
वाह,
और गुस्से में लोग क्या कह रहे हैं, आइए आपको आज की वीडियो में बताते हैं। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। पहला नाम है गौती भैया का, टीम इंडिया के आज तक के सबसे पॉपुलर कोच। Gambhir को कोच बनाने के लिए जय शाह ने क्या नहीं किया। जब कोलकाता आईपीएल जीती तो उसके बाद कोने में ले जाकर उनको कन्विंस किया, कोच वाली फीस बढ़ा दी ताकि Gambhir भैया को पैसे भी कम ना पड़े, उनको पसंद का कोचिंग स्टाफ दिया, असिस्टेंट कोच जो चाहा वो मिला, बॉलिंग कोच भी पसंदीदा मिला। मतलब इतने प्यार से तो कोई माई अपना लल्ला नहीं पालती जितना प्यार बीसीसीआई वालों ने Gambhir को दिया।
आहा,
लेकिन Gambhir के कोच बनने के बाद टीम इंडिया रिकॉर्ड तोड़े जा रही है बुरे वाले। श्रीलंका से एक सीरीज हार गए।
बुरे वाले।
भाई श्रीलंका के सामने तो हम तब भी नहीं झुके थे जब हमने आदि पुरुष बना दी थी, लेकिन Gambhir भाई के सामने झुकना पड़ा। फिर 46 रन पर अपने ही घर में ऑल आउट हो गए, फिर अब घर पर व्हाइट वॉश हो गए। सोशल मीडिया पर लोग कह रहे हैं कि Gambhir का हमेशा से यही दुख रहा है कि उनको क्रेडिट नहीं मिला, सारा क्रेडिट धोनी ले गए। लो भैया आप क्रेडिट ले लो, हारने का ही सही।
अरे चाचा,
कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि Gambhir फैंस कहीं ये ना फैला दें कि टीम इंडिया के हारने के पीछे की वजह महेंद्र सिंह धोनी है, क्योंकि न्यूजीलैंड के 3 खिलाड़ी कॉनवे, रचिन रविंद्र और डेरिल मिशेल चेन्नई के लिए खेलते हैं।
<laughs> तीनों सीएस के।
अरे
<laughs>
खैर, क्या यही है जीजी एरा? ये बोलने वालों की तादाद बढ़ती जा रही है। हमारी कल की वीडियो पर भी सबसे ज्यादा कमेंट Gambhir भाई के लिए ही थे। लेकिन खिलाड़ी नंबर 2 कप्तान Rohit शर्मा को हम कैसे भूल सकते हैं।
एक कोच ने मैच नहीं हराया है,
Rohit शर्मा जो अब से 3-4 महीने पहले
हम्म,
जैसे एक छक्के ने मैच नहीं जिताया है।
तक वर्ल्ड कप जीतकर पूरी देश की आंखों के तारे बने हुए थे, वो अब देश को खटकने लगे हैं।
पॉइंट
सोशल मीडिया पर लोग यही बोल रहे हैं कि सीरीज हारने के बाद Rohit शर्मा ने कह दिया था कि 12 साल में एक बार तो चलता है। क्या आप व्हाइट वॉश होने के बाद भी यही कहेंगे कि 100 साल में एक बार तो चलता है?
बताइए।
हालांकि कल Rohit शर्मा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में सारी जिम्मेदारी खुद ली, लेकिन लोगों का मानना है कि ये इसलिए हुआ है क्योंकि पुणे टेस्ट में हारने के बाद जब Rohit जिम्मेदारी लेने से बच रहे थे तब इंटरनेट पर लोगों ने धोनी का वीडियो डाल दिया था, जहां पर उन्होंने हार की जिम्मेदारी बतौर कैप्टन खुद ली थी।
अगर धोनी का वो वीडियो वायरल नहीं हुआ होता तो रोहित शर्मा तीसरे टेस्ट मैच के बाद खुद जिम्मेदारी भी न लेते, ऐसा लोग कह रहे हैं, जो कि उनको कायदे से पहले टेस्ट के बाद ही ले लेनी चाहिए थी। क्या जिम्मेदारी? क्योंकि कप्तानी में बहुत से झोल रहे हैं भैया, और कप्तानी को आप एक बार साइड हटाकर भी देख लो तो भी भैया बल्लेबाज के रूप में भी रोहित शर्मा बिलो एवरेज साबित हुए हैं। और ये बात हम नहीं, इस सीरीज के उनके नंबर बोलते हैं। इसी सीरीज में उनका एवरेज पंद्रह का था, छह इनिंग में इतना कम एवरेज तो जस्टिफाई नहीं किया जा सकता ना, बताइए।
बिलो एवरेज
और इसी के साथ हम आ जाते हैं नाम नंबर तीन पर, नाम है विराट कोहली। विराट कोहली की ट्रोलिंग इसलिए नहीं हो रही है क्योंकि वो रन नहीं बना पाए। रन तो उनके बल्ले से 2020 और 21 में भी नहीं निकले थे। लोगों का गुस्सा इसलिए निकल रहा है क्योंकि विराट कोहली लंदन शिफ्ट हो गए हैं। इस पर हमने अलग से एक वीडियो बनाई थी जहां पर यह समझाया था कि
हम्म।
इसमें क्या दिक्कत है लोगों को?
विराट लंदन क्यों शिफ्ट हुए हैं। लेकिन अब लोग ये कह रहे हैं कि विराट कोहली मैक्सिमम दो या चार साल क्रिकेट खेलेंगे, इनमें से जब जब इंडिया का होम सीजन है तब तो उनको इंडिया में रुकना चाहिए। या हर सीरीज के बाद लंदन जाना जरूरी है क्या? बांग्लादेश की सीरीज खत्म हुई, लंदन चले गए, वर्ल्ड कप जीत कर आए, लंदन चले गए, अब इस सीरीज के बाद भी चले ही गए होंगे, बल्कि शायद अब तक पहुंच भी गए हों। क्या सितंबर से लेकर के दिसंबर तक जब इंडिया में होम सीजन चलता है तब तक यहां पर रुक जाना ताकि ट्रैवल वाली थकान ना हो, क्या कोई बड़ा मुश्किल काम है?
अरे।
वो भी सिर्फ दो चार सालों के लिए, क्योंकि रिटायर होने के बाद तो आपको वहीं रहना है, ऐसा लोग बोल रहे हैं।
कहाँ कहाँ लोग दिमाग लगाते हैं भाई।
हमारा तो अभी भी यही कहना है कि कोहली भाई चाहे भारत रहो या लंदन रहो, चाहे दिल्ली रहो चाहे मुरादाबाद रहो, रन बनाओ यार।
हम्म यस मेन पॉइंट रन
हम आपके नाम पर बाबर आजम को ट्रोल करते रहे करते रहे, अब पाकिस्तान वाले हमें ट्रोल कर रहे हैं कि बताओ किसको बता रहे थे तुम घंटे का किंग है।
ये सब क्या देखना पड़ रहा है?
क्या देखना पड़ रहा है?
बल्कि अब तो ये भी चल गया है मार्केट में कि रोहित और कोहली दोनों को रिटायरमेंट ले लेनी चाहिए। क्या आपको भी लगता है कि रोहित और कोहली को टेस्ट क्रिकेट से रिटायर हो जाना चाहिए क्योंकि ये खेल नहीं पा रहे हैं? या फिर आपको लगता है कि ये रिएक्शन हारने की वजह से आ रहा है, जैसे ही हम जीतेंगे सबके सुर बदल जाएंगे?
टी ट्वेंटी से तो हो गए वो बस। वो तो है ही, भूल जाएंगे सब।
एक एक सेंचुरी दोनों की आ जाएगी।
जो भी आपको लगे कमेंट करके बताना, चैनल भी सब्सक्राइब करके जाना। कल मिलते हैं एक और कड़क वीडियो के साथ यहीं पर। Thank you for watching, good.
क्योंकि जब वर्ल्ड कप जीते थे ना उसके बाद जब अच्छा नहीं जब हारे भी थे शायद कौन सा मैच हारे थे क्या था, तो लोगों ने इतना वो नहीं किया था कि चलो अभी तो वर्ल्ड कप जीता, ऐसे ही होता है अब एक दो सेंचुरी आ जाएंगी।
रिटायरमेंट लिया था तब सब कह रहे थे क्यों ले लिया टी ट्वेंटी नहीं, लेकिन जब इन्होंने दोनों ने रिटायरमेंट लिया था तब कह रहे थे ना क्यों ले लिया टी ट्वेंटी से रिटायरमेंट, और अब रिटायरमेंट अपने यहाँ तो यही है, अच्छा करो तो गुणगान है, बुरा करती गुद्दी पकड़ लेते, आ जा भैया यही है, यही है मैच का मुजरिम, रिटायर है।
क्यों? हाँ। रिटायर हो ना ना रिटायर, सीधा रिटायर।
और फिर जब नए प्लेयर नहीं कुछ करेंगे ना, फिर करेंगे कोहली वापस आ जाओ, जैसे अब कहते हैं ना धोनी वापस आ जाओ,
और एक टाइम पे धोनी को भी बोलते थे।
हाँ तो वो चीज़ है, पार्ट ऑफ लाइफ है। लेकिन हाँ, जो अभी जीजी एरा जो चल रहा है, एक तो अभी मतलब शुरुआत ठीक नहीं हुई है, थोड़ी डामाडोल डामाडोल है, लेकिन हो जाएगा ठीक।
खतरनाक चल रहा है भाई।
क्रिकेट है भैया, एक टीम जीतेगी एक हारेगी, लेकिन इतनी बुरी तरीके से हम हार रहे हैं इसलिए आलोचनाएं हो रही है।
हम्म।
हारते हम एक दो रन से, फाइटिंग तरीके से हारते, कोहली रोहित उसमें रन बनाते और मैच में डिफरेंस आता, दस रन से हारना, पंद्रह रन से हारना या एक विकेट से हार गए हम, वो दैट इज लाइक ठीक है।
करेक्ट।
वो टॉलरेट होती है चीज़ें, लेकिन ऐसा कि मतलब दूसरी टीम हमारे ग्राउंड पर आकर रन बनाती है, हम अपने होम ग्राउंड पर रन नहीं बना पाते हैं, दूसरी टीम आके हमें इतना जल्दी आउट कर दी, हम आउट भी नहीं कर पाते उस तरीके से।
हम्म।
तो मतलब बॉलिंग हमारी जबकि इतनी बुरी नहीं रही है, फिर भी उनकी हमसे बहुत अच्छी रही है, जबकि स्पिनर्स वर्ल्ड क्लास है हमारे पास यार, और फिर स्पिनर्स ने अच्छा भी किया है, लेकिन वो क्यों अच्छा कर गए?
हम्म।
हमारे बैट्समैन कुछ खा पी के नहीं आ रहे थे, खाना कम मिल रहा था उनको। भाई नहीं, ये ये चीज़ एक्सेप्टेबल नहीं है, क्योंकि आप वो कहता ना कि चारों खाने चित हो जाना, वो हुआ है हमारे साथ कि लपेट के घेरा बना के, और ट्रोलिंग भाई बनती है, पूरी दुनिया ट्रोल करेगी जब आप अच्छा नहीं करोगे तो।
हाँ। हम्म।
लेकिन होपफुली ऑस्ट्रेलिया जाएं और भैया कूट काट के आए वहां पर और बढ़िया करके आए वहां पर।
कुछ अच्छा। हाँ।
होपफुली मिलते हैं के साथ, बाय बाय, टेक केयर।